हलो फ्रेंज हेल्थिन हेंज में आप सभी लोगों को विश्य श्वागत है आज हम बात करेंगे बी एम आई के बारे में आप जानते हैं वाट इस बी एम आई बी एम आई क्या है अप लोगों को क्या पता है बी फर वाडी एम फर मास और आई फर इंडेक्स बाडी का मतलब है सरीर मास का मतलब है हमारा सरीर का कितना वेट है और इंडेक्स है एक इंडिकेटर जो हमको इंडिकेट कता है कि हमारा बाडी का वेट कितना के अंदर रहने से हमारा weight से ही है इसको बताते है Body Mass Index So finally Body Mass Index is a indicator which shows our weight status according to our height मतलब है Body Mass Index एक indicator है जो हमारा height के wise weight कितना होना चाहिए वो हमको दिखाता है तो what do we know in BMI और why should I check my BMI मैं BMI क्यों check करूँ मेरा क्या जरूरत है BMI check करने का क्योंकि इसलिए अगर हम BMI check करते हैं तो इसमें पता चलता है मैं ओवेज हूँ या नर्मल हूँ या अंडर्वेट हूँ दिन हम आते हैं कालकुलेशन के पार्ट में मेरा BMI कितना है मुझे कैसे पता चलेगा इसके लिए एक छोटा सा कालकुलेशन है जैसे हर चीज को निकालने के लिए एक फॉर्मूला होता है बैसे ही BMI को निकालने के लिए फॉर्मूला होता है जिसको हम weight in kg by height in meter square से हम एक फॉर्मूला यूज करके BMI हम कालकुलेशन करते है हम BMI कैसे कालकुलेशन करते है इसका एक एक एक्जाम्पूल में बताते हूं सपोज पर्सन का weight है 50 kg height है 160 cm that is 1.6 meter then BMI कैसे निकालेंगे person's weight in kg by height in meter square so weight है इधर 50 then इसका height है 1.6 meter है इसका square होगे है 2.56 तो टोटल इसका कालकुलेशन में आया BMI निकला 19.53 kg पर meter square तो इतना इसका BMI आया तो अभी हम दिखेंगे यह BMI का range नर्मल होता है या फिर overweight होता है या फिर underweight होता है इसको पता चलेगा जब हमको पता चलेगा नर्मल BMI कितना है तो नर्मल BMI हमारा इस chart में हम discussion करेंगे तो यह जो chart है एक indicator है उसमें जो करता है अगर हमारा BMI का result 18.5 से नीचे आएगा तो हमें underweight बोला जाएगा अगर हमारा BMI 18.5 तो 25 के अंदर आएगा तो हमें नर्मल माना जाएगा अगर इसका आएगा 25 से 30 तो overweight बोला जाएगा अगर 30 से उपर होगा तो obese बोला जाएगा फ्रेंज अगर आपको BMI कालकुलेशन पता चल लगया तो जल्दी शी आपना weight and height measure करके BMI निकालके मेरी comment box में ढालिये और अगर आपको BMI के उपर ये वीडियो आपको आच्छे लगा तो इस वीडियो को like केजे, comment केजे, share केजे and don't forget to subscribe Thank you for watching